Welcome to FOUNDATION CLASSES students. आज हम पढ़ेंगे topic rules for the ray diagram. तो लाइट वाले चैप्टर में एक बड़ा ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है एग्जाम में, रे डायग्राम्स बनाना। तो रे डायग्राम्स बनाने से पहले, उसकी सारी कंडीशंस पढ़ने से पहले, आइए पहले समझ लेते हैं कुछ रूल्स। तो रूल्स समझने से पहले कल हमने हल्का सा टॉपिक डिस्कस किया था एक, ये जो एक, एक हमने मिरर बना रखा है यहाँ पे, इस मिरर को बोलेंगे हम कनकेव मिरर। स्टूडेंट्स यहाँ पे मिरर कोई भी हो, आइदर कनकेव और कन्वेक्स, मैंने एग्जांपल के तौर पे यहाँ पे कनकेव बना लिया है। तो ये एक इमेजिनरी लाइन है जिसको हमने कल क्या बोला था, प्रिंसिपल एक्सिस, ठीक है। ये एक इमेजिनरी लाइन है और इसके ऊपर कुछ पॉइंट्स हैं। ये जो एक मिरर के बीच में से पॉइंट बन रहा है इसे बोलेंगे पोल। और यहाँ पे सभी रेज, ये मिरर कौन सा था हमारा, कनकेव है, तो सभी रेज कनकेव मिरर के ऊपर टकराने के बाद आफ्टर रिफ्लेक्शन एक पॉइंट पे इकट्ठी होंगी। वो जो पॉइंट था उसे हमने कल फोकस पढ़ा था। और ठीक जितना डिस्टेंस पी और एफ में है उतना ही डिस्टेंस सी और एफ में है। तो ये हमने कल इसको पढ़ा था सी तक का डिस्टेंस को टू एफ, तो ये डिस्टेंस कितना एफ है, तो ये कितना है टू एफ। ये सी क्या था, सेंटर ऑफ कर्वेचर है। तो कल हमने ये सारा डिस्कस कर लिया था। अगर जिन बच्चों ने वो वीडियो नहीं देखा तो पहले वो वीडियो देख लें, उसके बाद ये बातें समझ आएंगी। तो स्टूडेंट्स रूल नंबर वन पता क्या बोलता है, कह रहा है कि अगर कोई रे प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल, पैरेलल फॉल कर रही है मिरर पे, ठीक है, पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस, और रिफ्लेक्ट होने के बाद ये हमेशा पास करेगी फोकस। बस स्टूडेंट ये बात याद रखना, कोई भी अगर रे है पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस है, after reflection it passes through focus. जितनी भी लाइन्स होगी, सपोज करो एक लाइन और आ रही है तो ये पैरेलल है, ये भी पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस है, तो कहाँ से पास करेगी, ये भी फोकस से ही पास करेगी। स्टूडेंट्स आई होप सो कि आपको ये बात समझ आ रही है। तो मैं फिर रिपीट कर रहा हूँ, अगर कोई लाइन प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल है और वो फॉल कर रही है मिरर पे, फॉल करने के बाद after reflection it passes through focus, तो कहाँ से पास करेगी, ये फोकस से करेगी। लेकिन अगर कभी एक डायग्राम अलग से बनाते हैं दोबारा, ये हमारा मिरर है और ये हमारा लेट it be F है। अब देखिए अगर कोई ray of light second case में क्या है, वो पास करती है एफ से, और टकराती है कहाँ से? मिरर के साथ, यानी कि पासिस थ्रू एफ। आपकी बार पैरेलल नहीं है, एफ से पास करती हुई जा रही है और मिरर से टकरा के रिफ्लेक्ट बैक होती है, रिफ्लेक्ट हो जाती है, तो कैसी चली जाएगी ये? Parallel to principal axis. क्या पढ़ा अभी हमने? पहले वाले केस में पढ़ा था पैरेलल थी तो एफ से जा रही थी, आपकी बार एफ से आ रही है तो ये पैरेलल हो जाएगी। तो ये कंडीशन नंबर वन थी, this is condition number two. आइए कंडीशन नंबर थ्री देखते हैं। अगर सेम डायग्राम फिर बना लेते हैं ऐसे ही, ये पी है हमारे पास, ये एफ है, ये सी है, ये हमारे पास रफ स्केच है मिरर का। तो अभी हमने सीखा कि अगर पैरेलल थी तो पास कहाँ से हो रही है? एफ से। सेकंड, अगर एफ से जाके टकराने के बाद क्या हो रही थी? पैरेलल हो रही थी। और थर्ड केस क्या है कि अगर सी से गुजरती हुई जाती है मिरर पे तो जिस रास्ते से जा रही है उसी रास्ते से वापस, यानी कि सी से जाएगी तो सी से ही वापस आ जाएगी, ये अपना पाथ चेंज नहीं करेगी, जिस रास्ते से जा रही है उसी रास्ते से वापस आ जाएगी, यानी कि एक नया ट्रैक, नया रास्ता नहीं बनाएगी। पहले वाले केस में से नया रास्ता बनाया था, पैरेलल थी तो एफ से चली गई थी, सेकंड में एफ से थी तो पैरेलल हो गई थी, थर्ड में सी में जाएगी तो सी से ही वापस आ जाएगी। ये थी कंडीशन नंबर थ्री। तो फोर्थ वन कंडीशन अगर मैं और बताऊं, इसी, इसी डायग्राम में कर लेते हैं। अगर कोई रे बिल्कुल कोइंसिडेंट कर रही है किसके? प्रिंसिपल एक्सिस के, तो वो पी को क्रॉस करती हुई सीधी पास आउट हो जाएगी। तो जो स्टूडेंट्स अगर ये चार कंडीशंस आप पूरी दिमाग में रखते हो और इन चार कंडीशन को दिमाग में रखते हुए अपनी रे डायग्राम्स बनाते हो तो मैं यकीन से कहता हूँ कि आपकी रे डायग्राम कभी भी गलत नहीं बनेगी, एकदम एग्जैक्ट बनेगी। तो एक बार फिर से रिपीट कर लेते हैं कि अगर हमारी कोई रे फॉल कर रही है मिरर पे, पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस है, then it passes through F. Second, if falls on the mirror through F, then after reflection it becomes parallel to principal axis. Condition number three, if passes through C after reflection, then it bounce back through C. तो next, if coincident on the principal axis, then it passes straight through the mirror. फिर ये कहीं आप इसकी रिफ्लेक्शन नहीं होगी और ये सीधी पास कर जाएगी। तो ये थी हमारी चार कंडीशंस किसके लिए?
ray diagram के लिए। अब यही चार कंडीशंस हम यूज़ करके either in case of mirrors और इन केस ऑफ लेंस, जितनी भी हमारी लगभग 16 डायग्राम्स बनेंगी, सिक्सटीन, सिक्सटीन के 16 डायग्राम्स में यही चार रूल्स हम अप्लाई करेंगे और हर एक डायग्राम को हम एग्जैक्ट वे से बनाएंगे। सिर्फ छोटे-छोटे हमने यहाँ पे एक दो टर्म्स पढ़नी है, वो टर्म्स पढ़ने के बाद अगले वीडियो में हम उन टर्म्स को पढ़ लेंगे। उन टर्म्स को पढ़ने के बाद हम उसके अगले वीडियो में सभी के सभी डायग्राम्स हम पढ़ चुके होंगे और उसके बाद हम पेपर में एग्ज़ाम में वो डायग्राम्स बना भी लेंगे और हमारे अच्छे नंबर आ जाएंगे। आई होप सो स्टूडेंट्स आपको आज का वीडियो समझ आया, आपको कुछ बातें समझ आई। आप मेरे इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और बच्चों तक पहुंचाएं। तो अगर नए व्यूअर हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी करें। Thank you students.